तो बच्चों, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की शुरुआत करते हैं हम। और देखिए कि जो कॉकरोच है इसमें ये यूनिसेक्सुअल एनिमल है हमारा, डायोशियस है, सेक्सेस आर सेपरेट है, तो मेल कॉकरोच अलग होगा, फीमेल कॉकरोच अलग होगा, और ऐसे में हम दोनों को अलग से पढ़ेंगे। पहले बात कर लेते हैं हम इसके मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। सीधे हम आ जाते हैं इसके डायग्राम पर, उसके बाद हम इसको आगे से डिस्कस करेंगे। ये देखो, एक कॉकरोच हमें यहाँ दिखाई दे रहा है। हमने इसकी सारी टर्गाइट्स हटा दी है और अंदर हमें सीधा इसका ये क्या दिखाई दे रहा है, हीमोसील दिखाई दे रही है। ये पूरा एब्डोमन वाला रीजन है इसका। रिप्रोडक्टिव सिस्टम का कोई भी पार्ट थोरेक्स वाले पार्ट में नहीं है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम इसका पूरा एब्डोमन में ही होगा। और आप देखिए कि इसमें जो पहला स्ट्रक्चर है वो है इसके टेस्टिस। तो ये यहाँ से यहाँ तक इसके टेस्टिस दिखाई दे रहे हैं। आपको ध्यान रखना है टेस्टिस की लोकेशन। फोर्थ से लेकर ये चौथी है, पांचवी है और ये छठी है हमारी। फोर्थ से लेके सिक्स्थ एब्डोमिनल सेगमेंट में इसके टेस्टिस होते हैं और एक पेयर टेस्टिस का है। तो ये जो पूरा का पूरा येलो कलर से मैं इसको फिल कर रहा हूँ, लेफ्ट और राइट दोनों तरफ, ये इसके टेस्टिस हो जाएंगे बच्चों। और उसके बाद इससे यहाँ देखिए ये रेड कलर की एक डक्ट निकल रही है। कहाँ से निकल रही है? ये टेस्टिस से निकल रही है, एक डक्ट आई है। इस डक्ट को, इन दोनों डक्ट को हम वास डिफरेंस कहते हैं। ये देखिए, इन दोनों डक्ट्स को हम वास डिफरेंस कहते हैं। तो कितनी वास डिफरेंस है हमारे पास? दो वास डिफरेंस है बच्चों। अब हम क्या करते हैं कि ये डायग्राम तो आपको चलो यहाँ दिखाई दे गया है। हम क्या करते हैं कि थोड़ा एक डायग्राम मेरे पास यहाँ और है, इसको भी देख लेते हैं। ये हमारे पास यहाँ बनाया नहीं है मैंने, लेकिन ये फिफ्थ हो जाएगा और ये फोर्थ सेगमेंट हो जाएगा। तो फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारे पास टेस्टिस है। टेस्टिस और टेस्टिस में फ़र्क पता है आपको, इन द सेंस एक तो स्पेलिंग होती है टी ई एस और एक होती है आई एस, टेस्टिस और टेस्टिस। अगेन मैं आपको बता देता हूँ, जो T E S T E S है ये प्लूरल के लिए होता है और T E S T I S singular के लिए होता है। खैर, अब देखिए आप यहाँ, यहाँ से ये हमारे पास एक डक्ट आई है और इस डक्ट को हम वास डिफरेंस कहेंगे।
ठीक, ये वास डिफरेंस है। अब ध्यान से अगर आप देखते हो तो ये जो वास डिफरेंस है ये यहाँ आके खुल रही है इस चैम्बर में, वेंट्रल साइड में ये चैम्बर है। बच्चों इस चैम्बर को हम सेमिनल वेसिकल कहते हैं और फिर यहाँ से ये डक्ट एक आगे की ओर, तो ये जो हमारी डक्ट है इस डक्ट को हम इजेक्यूलेटरी डक्ट कहते हैं, इजेक्यूलेटरी डक्ट। बुक में एक लाइन लिखी हुई है कि vas deferens open into ejaculatory duct through seminal vesicle. तब आपको समझ में आ ही गया होगा, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। फिर से बोल रहा हूँ, vas deferens open into ejaculatory duct through seminal vesicle. तो ये जो वास डिफरेंस है हमारी, ये ऐसे यहाँ आके खुल रही है। तो बेसिकली होता ही है बच्चों कि जब स्पर्म्स हैं वो आपके टेस्टिस में बन जाएंगे और टेस्टिस में बनने के बाद वो यहाँ सेमिनल वेसिकल में आके स्टोर हो जाएंगे। ध्यान रखना है, ये हमारा क्या हो गया, सेमिनल वेसिकल हो गया, करेक्ट। और उसके बाद ये हमारे पास आगे की तरफ एक इजेक्यूलेटरी डक्ट हो गई। Good, very good. इस डायग्राम में मैंने एक ही टेस्टिस बना रखा है, आपको ध्यान रखना है पेयर्ड स्ट्रक्चर है, तो एक ठीक इसके ऊपर की ओर टेस्टिस और होंगे और वो भी जो है सीधी इस सेमिनल वेसिकल में आके ओपन हो जाएगी। टेस्टिस में स्पर्म्स बनेंगे और सेमिनिक, सेमिनल वेसिकल्स में आके स्टोर हो जाएंगे। उसके बाद मैं आपको पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि हमारे पास ये एक इतना एरिया है, ये इतना एक एरिया है हमारे पास जिसे हम जेनाइटल, मेल जेनाइटल पाउच या मेल जेनाइटल चैम्बर कहते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ ये जो इजेकुलेटरी डक्ट है ये यहाँ बाहर आके खुल रही है, करेक्ट। और जिस जगह ये बाहर आके खुल रही है इस ओपनिंग को हम मेल गोनोपोर कहेंगे, मेल गोनोपोर कहेंगे, ठीक है, कोई ख़ास बात नहीं है। इधर आ जाएं वापस हम, और अब आप इस पार्ट को देखिए जो मैंने यहाँ पे पिंक कलर से बनाया है। बच्चों इस पूरी ग्लैंड को हम मशरूम ग्लैंड कहते हैं क्योंकि इसका जो शेप है वो मशरूम जैसा है। और वास्तव में ये जो मशरूम ग्लैंड है ये आपकी, इसमें दो तरह के ट्यूब्यूल्स हैं। अगर आपको दिखाई दे रहे हैं तो इसमें हमें दो तरह के ट्यूब्यूल्स दिखाई दे रहे हैं। एक ये लॉन्ग ट्यूब्यूल्स दिखाई दे रहे हैं ये लॉन्ग ट्यूब्यूल्स दिखाई दे रहे हैं और ये यहाँ पे इधर भी बनाए हैं मैंने, ये देखो नीचे की तरफ, तो इनको हम शॉर्ट ट्यूब्यूल्स कहते हैं। ध्यान रखना, ये जो लॉन्ग ट्यूब्यूल्स हैं इन्हीं को हम, आ, जैसा कि मैंने पहले बताया था, यूरिकोज ग्लैंड भी कहते हैं। एनीवे, लॉन्ग ट्यूब्यूल्स और शॉर्ट ट्यूब्यूल मिलके आपकी ये बन जाती है मशरूम ग्लैंड, और ये मेल सेक्स एसेसरी ग्लैंड में इंक्लूड होती है। कहाँ खुल रही है ये मशरूम ग्लैंड? ये सीधी यहीं खुल रही है बच्चों, इनकी इसी जगह सेमिनल वेसिकल के यहाँ इजेकुलेटरी डक्ट में यहीं पर खुल रही है, यहाँ नीचे की तरफ। इनको यूँ नहीं कहेंगे कि वो सेमिनल वेसिकल में ओपन होती है, हम ये बोलेंगे कि they are opening into, diagram भले ही आपको कैसा भी दिखाई दे रहा हो, मेरी बात को याद रखना है आपको कि they are opening into ejaculatory duct. Okay, इनके ठीक नीचे की तरफ यहाँ एक ग्लैंड और है जो कि हमारी इस इजेकुलेटरी डक्ट के भी नीचे है और सेमिनल वेसिकल के भी नीचे है। इस ग्लैंड को हम फेलिक ग्लैंड कहते हैं, कॉन्गोब्लेट, कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड भी कहते हैं इसे, ग्लैंड भी कहते हैं, कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड भी कहते हैं। और ये इसकी डक्ट हो गई, और ये डक्ट यहाँ बाहर की ओर सेपरेटली खुल रही है, यानी कि इजेकुलेटरी डक्ट के साथ नहीं खुल रही है। ठीक बच्चों, एक और चीज़ देखें आप, यहाँ आ जाएं, ये ब्लैक कलर का आपको फेलोमियर्स दिखाई दे रहे हैं। इस डायग्राम में हमारे पास यहाँ मैंने दो फेलोमियर बनाए। आपको याद रखना है कि कॉकरोच के अंदर जो फेलोमियर्स हैं वो तीन तरह के होंगे। एक लेफ्ट साइड में होता है, ये मैंने लेफ्ट ही बनाया है, लेफ्ट फेलोमियर। एक वेंट्रल होता है, ये मैंने वेंट्रल बनाया है, ये वाला वेंट्रल फेलोमियर हो गया। और एक राइट फेलोमियर होता है। तो तीन फेलोमियर्स हैं वहाँ। इसमें से डायग्राम में अभी सिर्फ दो ही बनाया, वैसे मैं बना देता हूँ, मेरे क्या जा रहा है ये इधर बना देता हूँ एक ऐसा। तो ये आपका लेफ्ट फेलोमियर हो गया। तो आपको ध्यान रहेगा कि वहाँ पर तीन तरह के फेलोमियर्स हैं, लेफ्ट, वेंट्रल और राइट फेलोमियर्स हैं। ठीक है, और इन फेलोमियर्स को हम क्या कहते हैं बच्चों? They are also known as, phellomeres are also known as gonapophysis.
और इनको हम इनका एक्सटर्नल जेनिटेलिया कंसिडर करते हैं, एक्सटर्नल जेनिटेलिया यानी कि जिस तरह से ह्यूमंस में है पेनिस और स्क्रोटम को हम एक्सटर्नल जेनिटेलिया कंसिडर करेंगे, और इंटरनल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में फिर सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट, वो सब अंदर के पार्ट है। तो कॉकरोच के एक्सटर्नल जेनिटेलिया अगर आपसे पूछे कि क्या होते हैं, क्योंकि इस डायग्राम में देखिए ना आप, ये बाकी जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं वो सारे बॉडी के अंदर है, बाहर वाले पार्ट में ये सिर्फ फेलोमियर्स हैं। तो phallomeres are considered as external genitalia. अब मैं आपको कॉकरोच में जब रिप्रोडक्शन होगा, ये इंटरकोर्स करेंगे, ये कॉपुलेशन करेंगे, तो कैसे क्या होगा वो मैं समझा रहा हूँ, ध्यान से समझना आप बच्चों। ये जो हमारे पास टेस्टिस है यहाँ, इन टेस्टिस में स्पर्म्स बनेंगे और वो जो स्पर्म्स हैं वो यहाँ सेमिनल वेसिकल में आके स्टोर हो जाएंगे, यहीं स्टोर रहते हैं। और फिर जब रिप्रोडक्शन का टाइम होगा तो एक मेल कॉकरोच एक फीमेल कॉकरोच को अप्रोच करेगा और उनके दोनों के जो पोस्टीरियर एंड हैं वो एक दूसरे के साथ अटैच हो जाएंगे। जैसे ये एक मेल कॉकरोच इधर है तो ये तो मेल हो गया, और दूसरी तरफ ये फीमेल कॉकरोच के साथ इस तरह से ये अटैच हो जाएगा। और इस समय ये जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया है ये उस वो जो फीमेल कॉकरोच की आ, आपको याद होगा पीछे एक हमने चैम्बर बनाया था, क्या नाम दिया उस चैम्बर को हमने, फीमेल जेनिटल चैम्बर या ब्रूड पाउच है। तो ये जो इसके तीनों फेलोमियर्स दिखाई दे रहे हैं ना आपको बच्चों, ये फेलोमियर्स ये उसमें बड़े काम के रहेंगे। ये फेलोमियर्स जो हैं उसके उस जेनाइटल चैम्बर में एंटर कर जाएंगे और उसको एक तरह से कॉकरोच, फीमेल कॉकरोच को होल्ड कर लेंगे, पकड़ लेंगे ये, करेक्ट। उसके बाद क्या होगा वो ध्यान से समझना आप, कि यहाँ मैं एक डायग्राम बना रहा हूँ, समझेंगे आप। ये आपका सेमिनल वेसिकल है और इस सेमिनल वेसिकल में सारे स्पर्म्स हैं और ऊपर आपने देखा कि मशरूम ग्लैंड है, उस मशरूम ग्लैंड में दो तरह के ट्यूब्यूल्स हैं बच्चों, है ना। इसको मैं हटा देता हूँ, मुझे भी इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। एक छोटे ट्यूब्यूल्स हैं और एक बड़े ट्यूब्यूल्स हैं। ये देखिए आप, तो होगा क्या कि जो छोटे ट्यूब्यूल्स हैं यहाँ से एक लिक्विड रिलीज होगा। ये लिक्विड हाईली न्यूट्रिशियस लिक्विड होता है। तो क्योंकि अब स्पर्म्स को यहाँ से हम जो है डिलीवरी करने वाले हैं, इनको यहाँ से रवाना करने वाले हैं, तो घर से बाहर जाते समय लंच बॉक्स की तो ज़रूरत पड़ेगी ना। तो ये इनमें एक लिक्विड होगा जो न्यूट्रिटिव फ्लूइड है, and that nutritive fluid will provide nutrition to the sperms. आया समझ में? And that nutritive fluid is secreted by शॉर्ट ट्यूब्यूल्स। अब ये जो लॉन्ग ट्यूब्यूल्स हैं बच्चों, इन लॉन्ग ट्यूब्यूल्स से उसी समय वहाँ से एक और केमिकल रिलीज होगा, इनसे एक केमिकल रिलीज होगा, जो केमिकल यहाँ पहुँचेगा और इसके चारों ओर इस तरह से एक कवरिंग बनाएगा। और जैसे ही वो इसकी कवरिंग बनेगी, वो कवरिंग एकदम से हार्ड हो जाएगी और ये हमारा यहाँ पे एक पैकेट बन जाएगा, स्पर्म्स का पैकेट बन गया। हाँ, इस पैकेट में एक छोटी सी ओपनिंग ज़रूर रहेगी, क्योंकि नहीं तो ये स्पर्म्स बाहर निकलेंगे कैसे, तो मैं एक ओपनिंग यहाँ ज़रूर छोड़ देता हूँ। आया समझ में आपको? और ये जो पैकेट बना है ना बच्चों, इस पैकेट को हम स्पर्मेटोफोर कहेंगे, करेक्ट। अब क्या होगा, ये कहाँ बना है ये पैकेट? ये इजेकुलेटरी डक्ट के यहाँ बना है बच्चों, है ना, इस जगह समवेयर यहाँ ये पैकेट बन गया। मैं यहाँ हटा देता हूँ इसको। तो now you have that packet और उसमें ये स्पर्म्स हैं। क्या कहा इस पैकेट को हमने? स्पर्मेटोफोर, स्पर्मेटोफोर। अब ये पैकेट यहाँ से आगे बढ़ेगा। कहाँ से बढ़ रहा है बच्चों? इजेकुलेटरी डक्ट से आगे जा रहा है। तो जब ये इजेकुलेटरी डक्ट से जाएगा तो the wall of ejaculatory duct, ये यहाँ आ गया मान लीजिए पैकेट, अंदर तो स्पर्म्स हैं। The wall of ejaculatory duct will secrete another layer. तो वहाँ से भी एक केमिकल रिलीज होगा और उस केमिकल से इसके चारों ओर यहाँ पे एक कवरिंग और बन जाएगी। तो how many layers are there in the wall of spermatophore? अब हमारे पास दो हो गई। फिर क्या होगा, ये पैकेट यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ये पैकेट यहाँ से स्पर्मेटोफोर, यानी कि जो, जो मेल कॉकरोच है वहाँ से जो स्पर्म्स निकलेंगे वो लिक्विड सीमन की फॉर्म में नहीं निकलते, बल्कि एक पैकेट में उन स्पर्म्स को पैक करके बाहर निकाला जाएगा। और जैसे ही ये पैकेट यहाँ बाहर आएगा, ये पैकेट यहाँ बाहर आ जाएगा बच्चों, तो उसके बाद ये जो नीचे की तरफ हमारे पास फेलिक ग्लैंड दिखाई दे रही है आपको, इस फेलिक ग्लैंड से भी एक सिक्रीशन और रिलीज होगा और that secretion will form the third layer around the spermatophore. So how many layers are there on in the wall of spermatophore? There are three layers. किस किस ने बनाई ये लेयर्स? सबसे अंदर वाली लेयर बनती है लॉन्ग ट्यूब्यूल से, बीच वाली लेयर बनती है the wall of ejaculatory duct से, और तीसरी लेयर जो बनेगी it would be the secretion of phallic gland. अब यहाँ एक बड़ी, अ, इंटरेस्टिंग बात मैं आपको और बताना चाह रहा हूँ। यहाँ इस डायग्राम में आ जाओ, ये देखो, ये पार्ट पे नज़र डालो आप। और पॉइंट यहाँ जो मैं आपको डिस्कस करना चाह रहा हूँ वो ये है बच्चों कि इन लॉन्ग ट्यूब्यूल्स को हमने क्या नाम दिया है हमने इनको? यूरिकोज ग्लैंड नाम भी दिया है। अभी मैंने आपको बताया कि इनका जो सिक्रीशन होता है वो स्पर्मेटोफोर के चारों ओर एक लेयर बनाएगा, पर आपको ये बात याद रखनी है कि its secretion contains uric acid. तो इस तरह से अब एक तीर से दो निशाने हो गए। हमने स्पर्मेटोफोर की वॉल भी बना ली और उस वॉल को बनाया किसमें, उसमें जो केमिकल है उस केमिकल में काफ़ी सारी क्वांटिटी में यूरिक एसिड भी होगा। यह मत समझना कि वो वॉल सिर्फ यूरिक एसिड की बनी होगी, उसमें कुछ प्रोटीन्स भी होंगे, पर प्रोटीन के साथ साथ उसमें यूरिक एसिड भी होगा। और इस तरह से यहाँ दो काम हो गए, हमने स्पर्मेटोफोर की वॉल भी बना दी और साथ ही साथ हमने बॉडी में से कुछ यूरिक एसिड को बॉडी से बाहर भी निकाल दिया। तो इस तरह से ये एक्सक्रीशन का भी काम हो गया। इसलिए हमने कहा कि कॉकरोच में एक्सक्रीशन मेनली मैल्पिगियन ट्यूब्यूल से होता है, लेकिन उसके अलावा मैंने आपको तीन चीज़ें और वहाँ बताई है। एक मैंने आपको फैट बॉडीज़ का रोल बताया, उसमें यूरेट सेल्स होती है। दूसरा मैंने आपको नेफ्रोसाइट्स जो उसकी कॉकरोच की हार्ट में होती है, और तीसरी मैंने वहाँ पर यूरिकोज ग्लैंड बताया। तो ये यूरिकोज ग्लैंड आपको समझ में आ गया, it is a part of mushroom gland. और ये पूरा इसका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। और अब एक बार मैं नोट्स में हमने क्या लिखा है उसको पढ़ लेते हैं। देखिए, male reproductive system consist of, इसमें कौन कौन से स्ट्रक्चर हैं। एक तो इसमें टेस्टिस होते हैं, जो लोकेशन याद रखनी है बच्चों, ये भूलना नहीं है, four to six abdominal segment में होते हैं। फिर इसमें वासा डिफरेंस है वन पेयर, ठीक है। फिर उसमें वो जो दोनों वासा डिफरेंस है वो आपस में जुड़ जाएगी और इजेकुलेटरी डक्ट बनेगी। इजेकुलेटरी डक्ट का फंक्शन बता दिया, it form the middle layer of spermatophore. फिर मैंने मशरूम ग्लैंड पढ़ाई आपको, मशरूम ग्लैंड की लोकेशन मैंने नहीं बताई, लेकिन आपको याद रखनी है सिक्स और सेवन्थ एब्डोमिनल सेगमेंट में, यानी कि छठे में टेस्टिस खत्म होते हैं और छठे और सातवें में, सिक्स और सेवन्थ सेगमेंट में मशरूम ग्लैंड होती है। इसको हम एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड या इसको हम मेल एसेसरी ग्लैंड भी कंसीडर करते हैं। ओके, इसमें दो तरह के ट्यूब्यूल्स हैं, एक लार्ज ट्यूब्यूल्स हैं, वो क्या करते हैं, इनर वॉल ऑफ स्पर्मेटोफोर बनाते हैं। और बताओ बच्चों, लार्ज ट्यूब्यूल्स को हमने और क्या नाम दिया, large tubules are also known as urachus gland. ठीक, फिर इसमें स्मॉल स्मॉल ट्यूब्यूल्स भी होते हैं, उनका क्या फंक्शन बताया, they produce a liquid which nourish the sperms.
ठीक है बच्चों, फिर देखो वहाँ पे हमने सेमिनल वेसिकल्स देखा। सेमिनल वेसिकल्स कहाँ है, लोकेशन क्या थी, इजेकुलेटरी डक्ट की वेंट्रल साइड पे नीचे की तरफ, और उनका फंक्शन बताया स्टोरेज ऑफ स्पर्म्स। फिर एक आपको मैंने फेलिक ग्लैंड या कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड भी बताई है, ये outer most layer of spermatophore इससे बनती है। फिर बाहर की ओर एक जेनाइटल पाउच या जेनाइटल चैम्बर होता है, और उस जेनाइटल पाउच और जेनाइटल चैम्बर में इसके गोनेपोफाइसिस या फेलोमियर्स होते हैं, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया। और ये काइटिनस एसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स हैं surrounding male gonopore, male gonopore के चारों ओर होते हैं। अब बच्चों ये ध्यान रखना है आपको कि हमारे पास तीन तरह के, नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री, तीन तरह के हमारे पास गोनेपोफाइसिस हैं, फेलोमियर्स हैं, लेफ्ट फेलोमियर, राइट फेलोमियर और वेंट्रल फेलोमियर। एक बार इस डायग्राम पर आ जाएं और ध्यान से देखें, मैं आपको बताऊं कि ये जो पार्ट है, ये पूरा का पूरा जो पार्ट है हमारा, इतना इतना पार्ट, चलो मैं रेड कलर से बना के बता देता हूँ, ध्यान रहेगा। ये जो हमारा पार्ट है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये पूरा लेफ्ट फेलोमियर हो जाएगा, ओके। और ये जो हमारा पार्ट है, ये वाला इतना सा, ये हमारा वेंट्रल फेलोमियर हो जाएगा। और ये जो हमारा पार्ट है फिर ये हमारा राइट फेलोमियर हो जाएगा। तो वहाँ पर इस तरह से हमारे पास तीन फेलोमियर्स हैं। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन क्या आएगा, मैं क्यों आपको यहाँ बताने जा रहा हूँ, मैं आपको ये बता रहा हूँ बच्चों कि आपको वेंट्रल फेलोमियर्स और राइट फेलोमियर से कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, लेफ्ट फेलोमियर से क्वेश्चन आएगा, क्योंकि इसमें दो स्पेशल स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं। एक ये सूडोपेनिस दिखाई दे रहा है, पेनिस तो इनमें होता नहीं है, काइटिन की एक रोड है, पेनिस जैसी अपीयरेंस है, सूडोपेनिस कहते हैं। और एक इसमें ये हुक जहाँ बना हुआ है, ये देखो यहाँ ये एक हुक बना हुआ है, तो इस स्ट्रक्चर को हम टीटी लेटर कहते हैं। तो एग्जाम में ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टीटो, टीटी लेटर और सूडोपेनिस किसके पार्ट है, क्योंकि थ्योरी वाले पार्ट में तो कहीं कुछ लिखा हुआ नहीं है, डायग्राम में ये बनाया हुआ है। तो आपको ध्यान रखना है कि टीटी लेटर और pseudopenis are the part of left phallomere, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसमें और भी यहाँ देखो ये एक हुक भी होता है, इसमें एक एक्यूटोलोबस लोब भी होता है, बाकी आपको उनको सब याद रखने की ज़रूरत नहीं। वापस इधर आ जाएं, मैंने आपको बता दिया left phallomere contains titillator pseudopenis. इसके अलावा उसमें एक्यूटोलोबस लोब भी होता है, आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। एस्पिरेट लोब भी होता है उसमें, आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। और फेलिक डक्ट जो है वो वहीं जाके खुलती है, तो फेलिक डक्ट बाहर खुल रही है, कॉन्गो, कॉन्ग्लोबेट जो ग्लैंड है उसकी ओपनिंग फेले, फेलिक डक्ट के यहाँ है। एक हमारे पास राइट फेलोमियर है, उसमें एक सीरेट लोब होता है, आपको ये भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। एक उसमें वेंट्रल फेलोमियर है, उसमें सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि इजेकुलेटरी डक्ट जो है वो वेंट्रल लोब के वहाँ जाके खुलेगी। इन द सेंस ये डायग्राम देखिए आप, मैंने बनाया और इस बात का ध्यान रखा कि ये जो हमारी इजेकुलेटरी डक्ट है ये देखो वेंट्रल फेलोमियर के यहीं आके खुल रही है। ये हमारा कौन सा वाला वेंट्रल फेलोमियर हो गया है ना। और ये जो फेलिक डक्ट है, फेलिक ग्लैंड की जो डक्ट है ये कहाँ खुल रही है? ये लेफ्ट यहाँ पर आके खुल रही है, लेफ्ट फेलोमियर के यहाँ आके खुलती है। इसमें कौन कौन से दो इंपॉर्टेंट पार्ट हैं? एक इसमें सूडोपेनिस होता है और एक इसमें टीटी लेटर होता है। तो these are the part of left phallomere. ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आपको समझ में आ गया होगा इसका male reproductive system. Now proceed to the female reproductive system. आ जाइए, पहले मैं एक बार इसमें डायग्राम पर आ जाता हूँ, उसके बाद हम इसको आगे करेंगे। देखिए इसके फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में दो ओवरीज हैं, ये जो येलो कलर की बनाई है ये ओवरीज हैं, और हर ओवरी में ये आपको एक इस तरह की एक लंबी सी ट्यूब दिखाई दे रही है। एक, दो, तीन, चार, इसमें पांच ही है, तीन बैक साइड में हो जाएगी। तो टोटल एट ओवेरियोल्स हैं। उन ट्यूब्स को हम ओवेरियोल्स कहते हैं। मैं डायग्राम बना के बताऊं आपको। देखो बच्चों, ये इस तरह से एक ट्यूब होती है, एक, दो, फिर ये इस तरह से तीन, और ये इस तरह से, है ना। इनमें यहाँ एग्स बनते हैं इस तरह से, एक लाइन में अरेंज्ड रहते हैं। तो ये ऐसे कितने बना दिए मैंने, तीन ही बनाए, होने कितने चाहिए ये टोटल एट होने चाहिए। तो इस पूरी ट्यूब को हम ओवेरियोल कहते हैं। समझ में आया बच्चों आपको? तो how many ovarioles are present in each ovary? There are eight ovarioles in each ovary, है ना। ओवेरियन ट्यूब्यूल भी कहते हैं हम उनको, ट्यूब्यूल्स, ओवेरियन ट्यूब्यूल्स भी कहते हैं। और फिर देखिए इस डायग्राम पे आ जाएं, ये सारे जो एट ट्यूब्यूल्स हैं ये आपस में जुड़ के ये जो डक्ट बन रही है बच्चों, ध्यान से देखना, ये जो हमारी डक्ट बनती है इस डक्ट को हम ओविडक्ट कहते हैं। ये देखो यहाँ लिखा हुआ है, ये ओविडक्ट हो गई। हमारे पास दो ओविडक्ट हो जाएगी, एक ये राइट साइड की और एक इधर से ये लेफ्ट साइड की। इधर से भी तो ये ओविडक्ट है, तो ये दोनों ओविडक्ट, जब ये दोनों ओविडक्ट आपस में फ्यूज़ हो जाती है तो ये पार्ट बनता है हमारा, करेक्ट? समझ में आया आपको? ये मैं बताया कि ये वाला जो पार्ट बन रहा है इसको हम कहेंगे कॉमन ओविडक्ट या वेजाइना कहेंगे। आया कहाँ से कहाँ तक? यहाँ से लेके ये यहाँ तक का जो पार्ट हो जाएगा ये कॉमन ओविडक्ट या वेजाइना हो जाएगा। समझ में आया? तो पॉइंट सिर्फ इतना सा है बच्चों कि लेफ्ट और राइट ओविडक्ट आपस में जब फ्यूज होती है तो फ्यूज बनने के बाद, फ्यूज होने के बाद जो एक सिंगल डक्ट बनेगी उस सिंगल डक्ट को हम कॉमन ओविडक्ट या वेजाइना कहेंगे। और ये आपको याद होना चाहिए कि पीछे की तरफ हमने एक इस तरह से चैम्बर बनाया था, ये यहाँ पे पीछे की तरफ याद है आपको? इस चैम्बर को क्या नाम दिया था हमने? इस चैम्बर को हमने नाम दिया था ब्रूड पाउच या फीमेल जेनाइटल चैम्बर हमने इसको नाम दिया था। किससे बना होता है? Seventh sternite boat shaped along with eighth and ninth sternite. तो ये बड़ा सा चैम्बर बन गया। और जो पुराना हमारा डायग्राम था जो मैंने आपको शुरुआत में पढ़ाया था वो मेरे पास अभी यहाँ पर प्रेजेंट है, ये देखो। और इस डायग्राम को समझेंगे आप वापस एक बार। ये पूरा यहाँ पे आ, हमारे पास ये इतना इतना जो पोर्शन है, कलर चेंज कर देता हूँ मैं। ये देखो, ये जो हमारा इतना ये पूरा पोर्शन है, ये पूरा का पूरा हमारा ब्रूड पाउच बन गया इसको। और ये इधर लेफ्ट साइड में देखिए, ये जो ओपनिंग है ये वो वेजाइना की ओपनिंग है, कॉमन ओविडक्ट है। और यहाँ इसकी ये जो ओपनिंग होगी उस ओपनिंग को हम क्या कहेंगे? इसे हम फीमेल गोनोपोर कहेंगे, फीमेल गोनोपोर कहेंगे। आया समझ में? तो वापस ऊपर वाले डायग्राम में जा रहे हैं हम, यहाँ आ जाओ, ध्यान से देखना। और यहाँ ये एक ओपनिंग बनेगी अंदर इस तरह से। किसकी ओपनिंग है? वेजाइना की ओपनिंग है। किस में खुल रही है ये वेजाइना? ये हमारे इस बड़े से चैम्बर में खुल रही है, इस ब्रूड पाउच में खुल रही है। और क्या कहेंगे इस ओपनिंग को? इस ओपनिंग को हम कहेंगे फीमेल गोनोपोर। ठीक है बच्चों। अच्छा, अपार्ट फ्रॉम that अब आप देखिए कि यहाँ पर हमें ये एक स्ट्रक्चर और दिखाई दे रहा है, इसको हम कहेंगे स्पर्मेथिका। ये देखो, ये यहाँ लिखा हुआ है स्पर्मेथिका। तो ये ठीक हमारी जो वेजाइना है उसके ऊपर की ओर है, और ये भी स्पर्मेथिका भी वहीं जाके खुल रही है। किस में जाके खुल रही है बच्चों? हमारे ब्रूड पाउच में जाके खुल रही है, करेक्ट। और एक तीसरा स्ट्रक्चर हमें यहाँ और देखना है जो इधर ये साइड में दिखाई दे रहा है। इस स्ट्रक्चर को हम ये देखिए, ये येलो कलर से बनाता हूँ, चलो मैं I don't know नहीं दिखेगा, चलो रेडी बना लेता हूँ। ये देखो, ये ये जो हमारा पूरा एक दो ये ब्रांचिंग स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं आपको, बहुत सारे ये ऐसे पेड़ जैसे दिखाई दे रहे हैं, इनको मैं कलर कर रहा हूँ। बच्चों इन स्ट्रक्चर्स को हम कोलेटेरियल ग्लैंड कहते हैं। तो एक हमारे पास ये यहाँ पर ये कोलेटरल ग्लैंड हो गई, ये एक पूरी कोलेटरल ग्लैंड हो गई, और एक ये पूरी कोलेटरल ग्लैंड हो गई। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ दो कोलेटरल ग्लैंड है, और दोनों कोलेटरल ग्लैंड भी उस चैम्बर में, उस ब्रूड पाउच में जाके ओपन हो गई। Is that clear? और वहाँ हमें अंदर की तरफ ये देखो कुछ मैंने बताया था आपको, ओविपोजिटर्स भी बताए थे, और इन ओविपोजिटर्स को हम चाहें तो फीमेल गोनेपोफाइसिस भी कह सकते हैं। तो ये चाहे तो हम इन्हें फीमेल गोनेपोफाइसिस कहें या हम इन्हें ओविपोजिटर्स कहें।
ठीक है, मैं पहले पढ़ा चुका हूँ आपको इस डायग्राम में, और देखिए आप, ये देखो यहाँ आ जाओ इस डायग्राम में। तो इस डायग्राम में क्या क्या खुल रहे हैं बच्चों, एक ये फीमेल गोनोपोर है, वेजाइना यहाँ आके खुल रही है, एक ये स्पर्मेथिका ठीक उसके ऊपर की तरफ है, ये इसमें आके खुल रही है, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना ही पड़ेगा। और एक ये देखो बच्चों कोलेटरल ग्लैंड जो है वो भी यहाँ आके इस तरह से ओपन हो रही है। और ये मैंने यहाँ पे दोनों जो हैं ओविपोजिटर्स भी बना रखे हैं। आया समझ में आप लोगों को? अब मैं इसमें सिस्टम समझा देता हूँ फीमेल रिप्रोडक्शन कैसे काम करता है। सबसे पहले मेल कॉकरोच और फीमेल कॉकरोच आपस में एक दूसरे के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करेंगे। ध्यान से सीखना, ध्यान से समझना बच्चों, मैं बता रहा हूँ आपको। जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा तो फीमेल जो है अपना, जो मेल जो है अपने स्पर्म्स को ट्रांसफ़र करेगा with the help of phallomeres, जो लेफ्ट राइट और वेंट्रल फैलोमियर्स हैं उनकी हेल्प से। वो जो पैकेट था स्पर्म्स का, उस पैकेट को हमने क्या नाम दिया, स्पर्मेटोफोर नाम दिया। That spermatophore will be inserted into the pouch, ये, ये अंदर डाल दिया जाएगा इस जेनाइटल पाउच के अंदर, ब्रूड पाउच के अंदर उस स्पर्मेटोफोर को डिपॉजिट कर लिया जाएगा। आया समझ में आपको बच्चों? फिर देखो अब मेरे को एक डायग्राम बनाना ही पड़ेगा अलग से, क्योंकि ये डायग्राम बहुत सारे हो गए। यहाँ बना लेता हूँ मैं और आप उसको समझिए, देखिए। ये ले लेता हूँ मैं, ये देखो मैं सिंपल से बनाऊँगा, आप ध्यान से समझना। ये फीमेल का पूरा ब्रूड पाउच हो गया। क्या बना दिया मैंने? ब्रूड पाउच बना दिया। और इधर ये मेल है, ये मेल कॉकरोच है। तो इसने अपना वो जो पैकेट है, वो जो पैकेट था स्पर्मेटोफोर का, उस पैकेट को वो यहाँ डिपॉजिट करेगा। वो पैकेट अंदर आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। और आपको ये पता है कि इस जगह पर स्पर्मेथिका है, ठीक है। तो यहाँ से जो स्पर्म्स होंगे वो ये दोनों सेक्सुअल इंटरकोर्स कर लेंगे, पैकेट की डिलीवरी हो जाएगी, फीमेल की बॉडी में उस पैकेट को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, उस स्पर्मेटोफोर को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। उसके बाद दोनों मेल और फीमेल एक दूसरे से सेपरेट हो जाएंगे बच्चों, मेल चला जाएगा, फीमेल को वो एक पैकेट दे के गया। फीमेल क्या करेगी, उस पैकेट को अपने बॉडी के पिछले वाले पार्ट में, अपने इस ब्रूड पाउच में कैरी करेगी और विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स, लगभग ट्वेंटी फोर आवर्स तक वो उसको कैरी करती है। मीन वाइल क्या होगा कि ये जो सारे स्पर्म्स हैं ये इस स्पर्मेथिका में एंटर कर जाएंगे। यहीं क्यों करेंगे? क्योंकि जब ये स्पर्मेटोफोर को वहाँ अंदर ब्रूड पाउच में डिलीवर करा जाएगा तो वो इसी तरीके से करा जाता है कि इसकी ये जो स्पर्मेटोफोर की जो ओपनिंग होगी वो ठीक इसके सामने होगी, स्पर्मेथिका के सामने होगी।
आया आपको समझ में बच्चों? तो स्पर्मेथिका का क्या मेन फ़ंक्शन है? तो स्पर्मेथिका का मेन फ़ंक्शन है it receive sperms after copulation. और जब ये ये जो हमारा पैकेट है ये खाली हो जाएगा, 24 आवर्स लगेंगे, तो खाली होने के बाद इस खाली पैकेट को ये वो फीमेल फेंक देगी कहीं पर भी। स्पर्मेटोफोर जो खाली एक पैकेट डिब्बा रह गया उसको फेंक देगी। तो चलो फेंक दिया उसने, तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। स्पर्म सारे कहाँ गए? स्पर्म्स सारे स्पर्मेथिका में चले गए और ये मैंने इसको यहाँ से साफ कर दिया। आया समझ में? अब बच्चों आपको ये पता है कि यहाँ पर पीछे से ये देखो, ये उसकी वेजाइना है। और एक बार मैं पीछे वाले डायग्राम पे आऊँगा, ये देखिए आप, तो ये जो वेजाइना है, ये जो कॉमन ओविडक्ट है, ये इधर से और इधर के दोनों लेफ्ट और राइट ओविडक्ट के जुड़ने से बनी है, फ्यूज होने से बनी है। तो अब जैसा कि मैंने आपको यहाँ बताया कि हर ओवेरियोल में ओवा होते हैं, तो एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, हर एक से एक एक करके एट ओवा इधर से आएँगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और एट ओवा इधर से आएँगे। तो कुल फोर्टीन टू सिक्सटीन, कभी किसी एक एक आध ओवेरियोल के अंदर अगर मेच्योर ओवम नहीं है तो वो अपना ओवम रिलीज नहीं करेगा, बट अदरवाइज यहाँ पे one two three four five six seven eight, one two three six three four five six seven eight, इस तरह से ये लाइन बन गई। समझ में आ गए? इनको अरेंज करने का काम ओविपोजिटर्स का रहेगा, इनको अरेंज करने का काम ओविपोजिटर्स का रहेगा। और अब क्या होगा पता है आपको बच्चों? अब ये होगा कि ये जो स्पर्म्स हैं ये वापस यहाँ से बाहर आएँगे, इधर आएँगे और यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। और ये जो ओवा है, अब ये ओवा नहीं रहे, अब ये जाइगोट बन गए, फर्टिलाइजेशन हो गया। ठीक है बच्चों, तो कॉकरोच में फर्टिलाइजेशन बॉडी के बाहर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन है? तो हमारा जवाब रहेगा कि कॉकरोच में फर्टिलाइजेशन इंटरनल है। अब क्या होगा आगे बता रहा हूँ मैं आपको। आपको बताया कि यहाँ पर एक कोलेटेरियल ग्लैंड भी है, यहाँ बना देता हूँ मैं अभी एक बार टाइम बीइंग। यहाँ ऊपर की तरफ एक पेड़ की तरफ मैंने ब्रांचिंग बताया था, कोलेटेरियल ग्लैंड भी है। बुक में उसको कोलेटरल लिखा है, तो वो कोलेटरल नहीं है, कोलेटेरियल ग्लैंड है। यहाँ से एक लिक्विड आएगा, कोलेटेरियल ग्लैंड से एक लिक्विड आएगा, यहाँ पे आएगा और वो लिक्विड इन एग्स के चारों ओर स्प्रेड हो जाएगा और जैसे ही वो स्प्रेड होगा वो सूख के हार्ड हो जाएगा और जैसे वो हार्ड होगा तो उससे एक कवरिंग बन जाएगी, यहाँ पे इस तरह की एक कवरिंग बन जाएगी। आया समझ में आपको? और हमारे पास एक नया पैकेट बन गया है। अब इस पैकेट में फर्टिलाइज्ड एग हैं और इस पैकेट को हम ऊथीका कहेंगे। एक बार ये ऊथीका बन जाए तो कोलेटेरियल ग्लैंड का फंक्शन समझ में आ गया। ये उन एग्स के चारों ओर कवरिंग बनाने का काम करती है, हार्ड केस कवरिंग बनाने का काम करेगी, जिसे हम ऊथीका कहेंगे। अब ये इस पैकेट को हम ऊथीका कहते हैं। अब ये फीमेल क्या करेगी, किसी डार्क, कोई दरार, कोई क्रिवाइसेस, कोई ऐसी जगह होती है जहाँ ह्यूमिडिटी रिलेटिवली ज़्यादा हो और इस तरह का कोई प्लेस हो, वहाँ जाएगी ये फीमेल और इस पैकेट को वहाँ डिपॉजिट करके आ जाएगी, है ना। इधर ये, ये मत सोचना इधर मेल बना रखा है, ये मेल नहीं है बच्चों, मेल तो भाग गया, है ना। और ये जो पैकेट है ये फीमेल बाहर डिपॉजिट कर देगी, कहीं पर भी डिपॉजिट कर देगी। And what is there in this ootheca? There are fourteen to sorry there are fourteen to sixteen fertilized eggs हैं उसके अंदर, फर्टिलाइज्ड एग्स हैं उसके अंदर। आया समझ में आ गया आपको? Okay good. अब क्या करेगी, अब मैं इसको खाली कर देता हूँ यहाँ से। अभी हमने सिर्फ 16 एग्स का फर्टिलाइजेशन किया है। अब क्या होगा, दो एक दिन दो दिन के बाद नए ओवा बनेंगे और फिर से यहाँ पे 16 एग्स आएंगे। अच्छा, अब इसको वापस नया मेल ढूंढने की ज़रूरत नहीं है बच्चों, पहले वाले स्पर्म सारे ख़त्म नहीं हुए। एक बार और यहाँ पे इस तरह से वो ये जो स्पर्म्स हैं यहाँ आ जाएंगे, फर्टिलाइजेशन होगा और फिर से एक नया पैकेट तैयार होगा। और इस तरह से nine to ten ootheca will be formed by a female, और वो अलग अलग जगह पर ले जाके उन सबको डिपॉजिट करके आएगी। और फिर हर उस ऊथीका में से आफ्टर सम टाइम हर एक में से ये 14 टू 16 छोटे छोटे बच्चे बाहर निकलेंगे। और क्योंकि ये जो कॉकरोच के बच्चे बाहर निकलेंगे ये साइज़ में छोटे होते हैं, पर इनका जो अपीयरेंस होता है वो एडल्ट जैसा ही है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इनमें विंग्स नहीं होते हैं, तो इसलिए हम इनको लार्वा नहीं कहेंगे, हम उनको एडल्ट कहेंगे। मेरे पास ये यहाँ पे देखो एक डायग्राम है, ये रहा। तो ये जो एग है उस एग में से जो ये निकला है, आप देखो उसका जो ऑफ स्प्रिंग उसमें से बाहर निकला है। अब ये छोटे कॉकरोच जैसा ही है, ओनली डिफरेंस जो है वो इसको कि इसमें विंग्स नहीं है और हम इसको नाम देंगे निम्फ। अब क्या होता है बच्चों, ये निम्फ बड़ा होने लगेगा, पर बड़े होते समय इसमें एक दिक्कत आएगी, और वो दिक्कत ये आएगी कि इसके ऊपर काइटिन का बना हुआ एक्सोस्केलेटन है और उस काइटिन की वजह से इनकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी, वो बड़ा नहीं हो पाएगा। तो जिस तरह से मैंने आपको एस्केरिस के टाइम पर बताया था कि टाइम टू टाइम वो अपनी जो क्यूटिकल होती है उसको शेड ऑफ करता है और उस प्रोसेस को हमने मॉल्टिंग कहा था। ये जो निम्फ होंगे इनको भी बार बार ऐसे मॉल्टिंग करनी पड़ेगी। और जैसा कि इस डायग्राम में तो छोटा सा बता रखा है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि टोटल थर्टीन टाइम्स वो मॉल्टिंग करेगा। कितनी बार? थर्टीन टाइम्स वो मॉल्टिंग करेगा। और जो लास्ट से एक पहले वाली निम्फल स्टेज होगी वहाँ पे उसमें विंग बर्ड्स भी होंगे। तो ये विंग बर्ड्स पे क्वेश्चन आता है, पहले भी आ चुका है, आपको ध्यान रखना है कि विंग बर्ड्स कब बन जाएगी, तो next to last nymphal stage, ठीक है। तो एक तो नेक्स्ट टू लास्ट में, फिर लास्ट वाली में भी निम्फल स्टेज होगी, और जो लास्ट वाला निम्फ होगा वो जब फाइनल मोल्टिंग करेगा तो उस फाइनल मोल्टिंग के बाद जो एडल्ट बनेगा सिर्फ एडल्ट में ही विंग्स होंगे। तो आपको बस इतना ही ध्यान रखना है कि एडल्ट में विंग्स होंगे और एडल्ट से पहले की जो दो निम्फल स्टेजेस होगी उसमें विंग बर्ड्स होगी। ये क्वेश्चन आया हुआ है और इसलिए मैं आपको यहाँ पर जोर दे रहा हूँ। आया समझ में आपको किस तरह से कॉकरोच में लाइफ साइकिल आगे बढ़ता है? अब चलो हमने क्या लिखा है उसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये देखिए हमारे पास यहाँ लिखा हुआ है, female reproductive system consist of ovaries. Ovaries two to six abdominal segment में होती है। टेस्टिस का क्या लोकेशन बताई थी? टेस्टिस की लोकेशन मैंने बताई थी आपको फोर टू सिक्स, और ओवरीज की जो लोकेशन है वो टू टू सिक्स। मेल में मैंने आपको मशरूम ग्लैंड की लोकेशन भी बताई थी six to seventh segment. Female में जो ओवरीज की लोकेशन होगी वो two to six abdominal segment होगी, made up of eight ovarioles, produce ova, ये फंक्शन हो गया। फिर वहाँ पे हमारे पास ओविडक्ट्स हैं, पेयर्ड है, दोनों ओविडक्ट्स आपस में फ्यूज होके वेजाइना बनाती है या कॉमन ओविडक्ट बनाती है या मीडियन ओविडक्ट बनाती है। और इसके अलावा हमारे पास वहाँ स्पर्मेथिका है, स्पर्मेथिका की लोकेशन आपको याद रखनी है सिक्स सेगमेंट में। तो मेल में दो स्ट्रक्चर्स की लोकेशन याद रखनी है। मेल में टेस्टिस की लोकेशन फोर टू सिक्स segment में है और जो मशरूम ग्लैंड है उसकी सिक्स टू सेवन सेगमेंट में रहेगी। फीमेल में भी आपको दो स्ट्रक्चर्स की लोकेशन याद रखनी, ovary two to six segment में रहेगी एब्डोमिनल सेगमेंट में, और जो स्पर्मेथिका होंगे वो सिक्स सेगमेंट में होंगे। अब बुक में ये लिखा हुआ है कि जो स्पर्मेथिका है वो पेयर्ड है, यहाँ मैंने क्वेश्चन मार्क लगा दिया। फैक्ट एक्चुअली ये है बच्चों की जो स्पर्मेथिका है वो पेयर्ड नहीं होते हैं, वो अनपेयर्ड स्ट्रक्चर है। इवन जो डायग्राम है उसमें भी ये स्पर्मेथिका को इन्होंने इस तरह से ये ऐसा बना रखा है सिंगल। तो डायग्राम में तो इसको अनपेयर्ड बना रखा है, पर लिखा हुआ पेयर्ड है, तो अब हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, आपको मान के चलना है कि वो पेयर्ड है। And what is the function? They receive sperms. जब कॉपुलेशन होगा तो कॉपुलेशन में तुरंत फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, स्पर्म्स पहले स्पर्मेथिका में जाके डिपॉजिट हो जाएँगे। ओके, और एक जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसमें कोलेटेरियल ग्लैंड्स हैं, मैंने आपको फंक्शन बता दिया, they form hard case of ootheca. जो ऊथिका के ऊपर जो कवरिंग होगी उसको बनाने का काम कोलेटेरियल ग्लैंड का है। Then इसके डेवलपमेंट पर आ जाएं। ये बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ बनता है कि मैं समझा देता हूँ पहले, उसके बाद वहाँ जाऊँगा। आपने बच्चों यहाँ बना लेता हूँ, इधर देख लेते हैं। ये देखिए, ये जैसे कोई कैटरपिलर है बच्चों, है ना, ये कैटरपिलर। Do you know कि जब कैटरपिलर है इसमें मेटामॉर्फोसिस होगा तो वो बटरफ्लाई बनाता है। तो ये देखो, जैसे हमारे पास कोई बटरफ्लाई बना दी मैंने, ये उसका लार्वा है, है ना। हमने कॉकरोच के केस में लार्वा वर्ड यूज़ नहीं किया है, कॉकरोच के केस में हमने जो वर्ड यूज़ किया है वो निम्फ वर्ड यूज़ किया है, ध्यान रखना है आपको। Why we have not use the word larva? क्योंकि जो लार्वा की डेफिनेशन बताई थी, मैंने बताया था आपको कि मॉर्फोलॉजिकली डिस्टिंक्ट हो, एडल्ट से बिल्कुल डिफरेंट हो। तो अब यहाँ क्या है, ये जो कैटरपिलर लार्वा है, ये कैटरपिलर तो एडल्ट से बिल्कुल डिफरेंट है, और जब इसका मेटामॉर्फोसिस होगा, कुछ बच्चे मेटामॉर्फोसिस भी नहीं जानते हैं, मैं बता देता हूँ, the process of conversion of larva into adult is called metamorphosis. तो ये क्योंकि हमारा लार्वा बिल्कुल डिफरेंट है और एडल्ट बिल्कुल डिफरेंट है, तो इस तरह का जो मेटामॉर्फोसिस होता है उसको हम कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस कहते हैं, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। समझ गए आप? एग्जाम्पल क्या हो गया बटरफ्लाइज के केस में, और लार्वा कौन सा है उसका, कैटरपिलर। पर हमारे कॉकरोच के केस में ये मामला नहीं है बच्चों। कॉकरोच के केस में एक तो लार्वा है ही नहीं, पहले से वो निम्फ है जो कि ऑलरेडी एडल्ट जैसा ही है, फ़र्क इतना है कि उसमें साइज थोड़ी छोटी है। और दूसरा ये है कि यहाँ कैटरपिलर जो है एक ही इंस्टेंस में मेटामॉर्फोसिस करता है, एक ही बार वो अपने चारों ओर एक ककून बनाता है, उसमें चला जाएगा और जब उस ककून को तोड़ के वो बाहर आएगा तो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंगल बार मेटामॉर्फोसिस होगा उसमें, एक ही बार मेटामॉर्फोसिस होगा और सीधा एडल्ट, एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। कॉकरोच में ऐसा नहीं हो रहा है, कॉकरोच में रिपीटेड थर्टीन टाइम्स मोल्टिंग हो रही है, एक के बाद एक के बाद इस तरह से मोल्टिंग होती जा रही है। और इस तरह का जो डेवलपमेंट होता है उसके लिए ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है बच्चों। इसे हम हाईलाइट कर देता हूँ मैं, पोरोमेटाबोलस मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। तो आपको ध्यान रखना है what you mean by paurometabolous, तो बता दिया मैंने यहाँ पे आपको।
थ्रू निम्फल स्टेज। इसको इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस भी कहते हैं और इसको ग्रेजुअल भी कहते हैं। ग्रेजुअल क्यों? क्योंकि तेरह बार होगा ये मेटामॉर्फोसिस और धीरे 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 वो एडल्ट में कन्वर्ट होगा। तो ये क्वेश्चन बच्चों इंपॉर्टेंट बनता है कि कॉकरोच में किस तरह का मेटामॉर्फोसिस है। पहले तो मेटामॉर्फोसिस तुम्हारे दिमाग में क्लियर होना चाहिए, what is metamorphosis, the conversion of larva into adult. यहाँ लार्वा नहीं है, लार्वा को लार्वा क्यों नहीं कहा मैंने बता दिया आपको, क्योंकि वो एडल्ट जैसा दिख रहा है पहले से ही, साइज ही तो थोड़ी छोटी है, तो उसे हम निम्फ नाम दे रहे हैं। और वो निम्फ जो है स्टेप बाय स्टेप मेटामॉर्फोसिस हो रहा है उसमें। यहाँ मेटामॉर्फोसिस भी क्या हो रहा है, बेसिकली उसमें बार बार मोल्टिंग हो रही है और हर मोल्टिंग के बाद उसकी साइज बढ़ती जाएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है what you mean by पैरामोटा पोरोमेटाबोलस मेटामॉर्फोसिस, तो आपको जवाब देना पड़ेगा it is through nymphal stage. इसको आप और क्या नाम से जानते हो, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस के नाम से भी जानोगे और इसको आप ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस के नाम से भी जानोगे। ओके, कितनी बार मोल्टिंग हो रही है, थर्टीन टाइम्स। और एक जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट लाइन बताई है, the next to last nymphal stage है wing pads, but only adult have wings. Okay, तो इस तरह से बच्चों आपको ये पार्ट हमारा कंप्लीट होता है। अच्छा, यहाँ मैं आपको एक क्वेश्चन और बता देता हूँ कि जो हमारा ऊथिका है उसका साइज़ क्या है। तो आपको ये याद रखना है कि ऊथिका का जो साइज़ होता है वो एट एम एम होता है। ये भी हमारे पास लिखा हुआ है, तो हमें इसका भी ध्यान रखना है कि the size of ootheca is eight M M. और इस तरह से बच्चों कॉकरोच का रिप्रोडक्टिव सिस्टम कंप्लीट होता है, उसका मेटामॉर्फोसिस कंप्लीट होता है। ये आप देख सकते हो इसका डायग्राम एंड में मैंने बताया। और फाइनली तेरह बार मोल्टिंग करके ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। दैट्स इट. इसी के साथ हमारा कॉकरोच खत्म होता है। और अब हम नेक्स्ट क्लास से we will talk about Arthropoda का क्लासिफिकेशन और जनरल कैरेक्टर्स। उससे पहले आप कॉकरोच को अच्छे से कंप्लीट करके रखें, क्योंकि अगर आप कॉकरोच अच्छे से पढ़ लेंगे, ये आपके दिमाग में हो जाएगा, ये लर्न हो जाएगा आपको, तो आर्थ्रोपोडा का क्लासिफिकेशन पढ़ते समय आपको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं आएगी। थैंक यू बच्चों very much, thank you very much.